Lyon hypothesis या इसको Barr body भी कहते हैं, जो मरे लॉयन ने इसको डिस्क्राइब किया था। इसको डिस्कवर तो किया था इस क्रोमेटिन को मुरे बार ने, तो उनके डिस्कवरर के नाम पर इस सेक्स क्रोमेटिन का नाम रख दिया गया Barr body. ये Barr body सेल्स के न्यूक्लियस में, फीमेल्स में एक dark stained chromatin mass observe किया गया था न्यूक्लियस के एक साइड में, और उस डार्क स्टेन्ड मास को सेक्स क्रोमेटिन कहा गया फीमेल्स में, या उसको उनके डिस्कवरर के नाम पर Barr body नाम दिया गया। फीमेल्स में दो एक्स क्रोमोसोम होते हैं, तो उसमें से एक एक्स क्रोमोसोम जो है वो जेनेटिकली इनर्ट हो जाता है, वो कंडेंस हो जाता है और हेटेरोक्रोमेटिन में कन्वर्ट हो जाता है एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट में। और जो Barr body के नंबर होते हैं वो एक्स क्रोमोसोम से एक कम होते हैं, क्योंकि दो एक्स होता है फीमेल में, तो डोजेस कंपनसेशन के लिए एक एक्स को इनर्ट होना पड़ता है, कंडेंस होना पड़ता है, इसलिए नंबर ऑफ Barr body जो है एक कम होती है नंबर ऑफ क्रोमोसोम से। और जो इनका इनएक्टिवेशन है वो एम्ब्रियोनिक लाइफ में होता है। ऐसा कि नहीं कि पूरा का पूरा एक्स क्रोमोसोम ही इनर्ट हो जाए, only a part of the X chromosome condenses into Barr corpuscle. X chromosome का एक पार्ट जो है कंडेंस करता है in the form of Barr corpuscle. और नंबर ऑफ Barr बॉडीज के लिए एक फार्मूला भी दे दिया गया, एन एक्स मतलब number of X chromosomes minus one. तो जितने भी एक्स क्रोमोसोम के नंबर हैं किसी इंडिविजुअल में, उससे एक कम कर दीजिए तो Barr body का नंबर आ जाएगा। ये देखिए एक चार्ट बना दिया गया है, ये पर्टिकुलर्स है। ये नॉर्मल मेल है, आ, ये मेल का जो होगा वो सेक्स क्रोमोसोम होगा एक्स वाई, और एक्स वाई में देखिए कि नंबर ऑफ एक्स जो है वन है, तो वन में से वन माइनस करिए तो कुछ नहीं बचा, तो इसको ओ कर दिया गया, नो Barr body, इसमें कोई Barr body नहीं है। एक नॉर्मल फीमेल है, ये फीमेल का जो सेक्स क्रोमोसोम होगा वो एक्स एक्स होता है, तो यहाँ पर दो एक्स है, तो इस फार्मूले पर करिए तो इसमें से वन माइनस करिए तो वन बचा, तो इसमें Barr body के नंबर वन आए। ये टर्नर सिंड्रोम है, ये फीमेल होगा, ये इनकम्प्लीटली डेवलप्ड फीमेल होते हैं टर्नर सिंड्रोम वाले, पूरा कंप्लीट डेवलपमेंट फीमेल में नहीं होता है। और इनका जो सेक्स क्रोमोसोम है एक्स ओ है, तो इसमें क्रोमोसोम एक्स एक है तो वन माइनस वन कुछ नहीं बचा, इसको ओ कर दिया गया। क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम वाले में वो फेमिनाइज्ड मेल होंगे, मेल तो होंगे लेकिन फेम फीमेल जैसे होंगे, उनके कैरेक्टर्स कुछ आ जाएंगे फीमेल्स के। तो उनका जो सेक्स क्रोमोसोम है वो एक्स एक्स वाई रहता है, इसमें दो एक्स है तो दो एक्स में से एक माइनस कर दीजिए तो एक बचा, तो इनके Barr body कितनी होंगी, एक होंगी। ट्रिपल एक्स सिंड्रोम है, ये फीमेल है, नॉर्मल फीमेल रहेगा, लेकिन इस ट्रिपल एक्स में से वन माइनस करिए तो दो एक्स बच गया, इसके Barr बॉडीज़ के नंबर हो जाएंगे टू, इस फार्मूले पर कर दीजिए। इस तरह से कोई भी आपको सेक्स क्रोमोसोम का जीनोटाइप दे दिया जाएगा तो उससे आप वन माइनस करके नंबर ऑफ Barr बॉडीज़ बता सकते हैं।